दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे बड़ी खबर, वसुधा केंद्र पर बनेगा लेबर कार्ड, 26 अगस्त को PMmodi करेंगे शुभारंभ। जी हां, देश के किसी भी क्षेत्र में रह रहे असंगठित मजदूरों का अब लेबर कार्ड बनेगा। इस कार्ड से उन्हें सरकार के पास रोजगार तलाश करने में आसानी होगी। इस योजना की शुरुआत 26 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। शुरुआत के बाद जिला के हर कमान सर्विस पर निःशुल्क इसका पंजीयन होगा। 16 से 60 साल आयु वाले हर असंगठित मजदूर का कार्ड बनेगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकम टैक्स, आईटीआर और ईपीएफओ अकाउंट वालों का योजना से कार्ड नहीं बनेगा। इसे बनवाने के लिए मजदूरों को आधार कार्ड, बैंक पासबुक और खुद का मोबाइल नंबर लेकर जाना होगा। इस योजना का लाभ शहरी तथा ग्रामीण क्षेत्र में कार्यरत असंगठित क्षेत्र के मजदूर को मिलेगा। रिक्शा चालक, सफाई कर्मचारी, बड़े मिस्त्री, राजमिस्त्री, प्लम्बर, महिला और पुरुष किसान भी इसका लाभ उठाएंगे। बड़ी खबर, बिहार में अब जमीन रजिस्ट्री के साथ होगा म्यूटेशन, सरकार करने जा रही है बड़ी बदलाव। जी हां, बिहार सरकार अब जमीन रजिस्ट्री कराने की व्यवस्था में बड़ा बदलाव करने जा रही है। नई व्यवस्था को लेकर फिलहाल प्रयोग किया जा रहा है, जिसके मुताबिक रजिस्ट्री में थोड़ा देर होगी, लेकिन रजिस्ट्री के साथ म्यूटेशन भी हो जाएगा। इस प्रयोग के लिए सरकार ने शेखपुरा जिले के एक गांव को चुना है। इस काम के लिए सरकार आईआईटी रुड़की की मदद ले रहा है। बताया जा रहा है कि इस प्रयोग के लिए रजिस्ट्री के लिए कोई आदमी अर्जी देगा तो सबसे पहले सर्वेयर या अमीन जमीन के प्लॉट पर जाएंगे, वो बिकने वाले जमीन के प्लॉट का नक्शा बनाएंगे। सर्वेयर या अमीन के प्लॉट पर जाने की सूचना जमीन बेचने और खरीदने वालों की दी जाएगी। उनकी मौजूदगी में चौहद्दी, खाता, खेसरा और रकबा के साथ प्लॉट का नक्शा बनेगा, वह रजिस्ट्री के साथ लगेगा। उसके बाद अंचल अधिकारी म्यूटेशन का प्रमाण देंगे। बड़ी खबर, बिहार में मां गंगा के भव्य आरती देखने के लिए हो जाइए तैयार। सोमवार से पटना के गांधी घाट पर होगा आयोजन। जी हां, वाराणसी की तर्ज पर राजधानी के गांधी घाट पर होने वाली गंगा आरती फिर से शुरू की जाएगी। कोविड के कारण आए लंबे व्यवधान के बाद सोमवार को गांधी घाट पर फिर से गंगा आरती होगी। हालांकि अभी गंगा नदी उफान पर है, फिर भी जिला प्रशासन और पर्यटन निगम के अधिकारियों को ऊंचा स्थान चिन्हित कर सोमवार को आरती कराने का निर्देश दिया गया है। पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने बताया कि बाहर से आने वाले पर्यटकों तथा श्रद्धालुओं के बीच गंगा आरती काफी लोकप्रियता है। उनकी भावनाओं का सम्मान करते हुए विभाग ने फिर से गंगा आरती शुरू करने का निर्णय लिया है।
बिहार में बिजली उपभोक्ताओं को मिली बड़ी राहत, बिल जमा करने के लिए मिला एक महीने का वक्त। जी हाँ, बिजली कंपनी का लगभग एक पखवाड़े से खराब चल रहा सर्वर अब दुरुस्त हो गया है। देर शाम ऑनलाइन बिजली बिल जमा होना भी आरंभ हो गया है। इसी के साथ कंपनी ने बिजली उपभोक्ताओं को एक बड़ी राहत दी है। बिजली कंपनी ने सर्वर में आए गड़बड़ी को ध्यान में रख इस महीने के आखिरी तक वैसे उपभोक्ताओं को बिजली बिल जमा करने की छूट दी है जिन्हें 15 अगस्त तक ही बिजली बिल जमा करना था। जानकारी के अनुसार जिन उपभोक्ताओं के विपत्र भुगतान की देय तारीख 30 जुलाई से 15 अगस्त तक थी, उनकी तिथि अब 31 अगस्त तक विस्तारित समझी जाएगी। बड़ी खबर, रक्षाबंधन पर पटना में महिलाएं सिटी सर्विस की बसों में करेगी निःशुल्क यात्रा। जी हाँ, रक्षाबंधन पर महिलाओं को परिवहन विभाग ने एक बड़ी सौगात दी है। भाई को राखी बांधने जाने के लिए बहन अगर सिटी सर्विस की बसों से यात्रा करती है तो उन्हें किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना होगा। परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने बताया कि सिटी सर्विस की बसों में महिलाओं की भागीदारी को प्रोत्साहित करने एवं सुरक्षित सफर के लिए रक्षाबंधन पर उन्हें विशेष सुविधा भी प्रदान की जाएगी। रक्षाबंधन के अवसर पर निःशुल्क यात्रा के लिए कई संगठनों द्वारा अनुरोध किया गया है। दूसरी तरफ परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि बिहार राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा राजधानी में कुल 125 सिटी सर्विस की बसों का परिचालन किया जा रहा है। इसमें 70 बसें सीएनजी और 14 इलेक्ट्रिक बसें हैं। इन सभी बसों में रक्षाबंधन के दिन महिलाएं एवं युवतियों के लिए बस सेवा पूरी तरह फ्री रहेगी। बड़ी खबर, बिहार के कई जिलों में बारिश का अलर्ट, मौसम विभाग की चेतावनी, ट्रेनों को किया गया कैंसिल। जी हां, बिहार में इन दिनों मौसम का मिजाज बिल्कुल बदला हुआ है। राजधानी पटना में पिछले दो दिन से देर रात मौसम में बदलाव हो रहा है। दिन में तेज धूप और रात होते ही बारिश होते जा रही है। कोसी सीमांचल, पूर्व बिहार और उत्तर दक्षिण बिहार हिस्सों में बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के लगभग आधा दर्जन से अधिक जिलों में बारिश होने की आशंका है। साथ ही इन इलाकों में ठनका गिरने की भी चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में पूर्वी चंपारण, सुपौल, पश्चिमी चंपारण, अररिया, किशनगंज और पूर्णिया में गरज के साथ बारिश हो सकती है। वहीं दूसरी ओर दक्षिण बिहार और इसके आसपास एक चक्रवर्ती स्थिति बनी हुई है। साथ ही बिहार के लोगों को लगातार दो दिनों से बारिश होने से उमस से राहत मिली है। मौसम विभाग की माने तो 24 अगस्त तक पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद के कुछ स्थानों पर बारिश का पूर्वानुमान है। बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ के कारण 15 जिले के सैंतीस लाख उनचालीस हजार लोग प्रभावित, पच्चीस सौ सत्तर गांव कर रहे हैं बाढ़ का सामना। जी हां, बाढ़ के कारण सूबे के 15 जिले प्रभावित है। उन नब्बे प्रखंडों की छह सौ चौरानवे पंचायतों के सैंतीस लाख उनचालीस हजार लोग प्रभावित हैं। आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार पटना, सारण, वैशाली, भोजपुर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, समस्तीपुर, खगड़िया, सहरसा, कटिहार, भागलपुर, बेगूसराय, लखीसराय, मुंगेर और पूर्णिया के पच्चीस सौ सत्तर गांव आंशिक अथवा पूर्ण रूप से प्रभावित है। सरकार द्वारा अब तक तीन करोड़ सत्तर लाख बाढ़ पीड़ित परिवार को भी प्रति परिवार छह हजार की दर से कुल 222 करोड़ राशि उनके बैंक खातों में भेज दी गई है। पीड़ितों के बीच दो लाख उनसठ हजार पॉलीथीन सीट और एक लाख निन्यानवे हजार ड्राई राशन के पैकेट भी बांटे गए हैं। बड़ी खबर, बिहार के किसानों को अब सब्जी बेचने के लिए बाजार नहीं जाना होगा, तरकारी ऐप पर बेच सकेंगे आलू, प्याज और टमाटर। जी हाँ, बिहार सब्जी उत्पादक किसानों को अपना उत्पाद बेचने के लिए बाजार जाने की जरूरत नहीं होगी। उन्हें केवल तरकारी ऐप पर सब्जी की मात्रा और दर डालनी होगी। उसके बाद सब्जी उत्पादक की समिति खुद उनके खेत में जाकर सब्जी खरीदेगी। सहकारिता विभाग जल्द तरकारी ऐप विकसित कर किसानों के लिए जारी कर देगा। खास बात यह है कि यह ऐप इंटरैक्टिव होगा, यानी दोनों ओर से दर को लेकर मोल जोल भी किया जा सकेगा। साथ ही यह जानकारी भी दी जा सकेगी कि उनके खेत की सब्जी किस दिन कितनी मात्रा में तोड़ी जा सकेगी। इस पूरी व्यवस्था की शर्त यह है कि सब्जी उत्पादक किसानों को अपने जिले की सब्जी उत्पादक समिति से जोड़ना होगा। अभी राज्य के मात्र लगभग पच्चीस हजार किसान ही समितियों से जुड़ सके हैं। हालांकि इसके लिए वेजपेड ने किसानों का सर्वे कर लिया है, लेकिन संस्था आंकड़े की सार्वजनिक नहीं करेगी। विधानसभा में भी एक प्रश्न के जवाब में सरकार ने आंकड़े जारी करने से मना कर दिया था। पटना में महिलाओं ने शुरू किया ऑक्सीजन बैंक, इकचालीस महिलाओं ने बनाया इसे। एक कॉल पर मुफ्त में घर पहुंचेगा प्राण वायु, गांधी मैदान में 24 घंटे सेवा शुरू। जी हां, पटना की इकचालीस महिलाओं ने एक खास बैंक तैयार किया है। इसमें रुपए का लेन देन नहीं होगा। यहां उखड़ती सांसों के लिए ऑक्सीजन मिलेगा। कोरोना काल में ऑक्सीजन की कमी से हाहाकार की खबरों से परेशान महिलाओं ने यह बड़ी पहल की है। लॉयंस क्लब अनंता से जुड़ी महिलाओं ने पटना के गांधी मैदान स्थित पेट्रोल पंप से शनिवार को बैंक का शुभारंभ किया। यहां से जरूरतमंद को बिना किसी शुल्क के ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ ही ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी दिया जाएगा। यह बिहार का पहला ऐसा बैंक होगा जहां से कोरोना संक्रमित की जिंदगी बचाने के लिए बड़ी पहल की गई है। बड़ी खबर, सीएम की महत्वाकांक्षी योजना को हरी झंडी, राजगीर में बनेगा four lane elevated road, Bharat सरकार ने दी मंजूरी, अब राजगीर जाना हुआ आसान। जी हाँ, पर्यटन के दृष्टिकोण से अब राजगीर की कनेक्टिविटी को देखते हुए राजगीर के लोगों को सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। सीएम नीतीश कुमार का dream project Rajgir four lane active road को मंजूरी मिल गई है। भारत सरकार ने इस परियोजना को हरी झंडी दे दी है। अब राजगीर जाना आसान हो जाएगा, साथ ही वहां के पर्यटन को भी इस प्रोजेक्ट से बढ़ावा मिलेगा। सीएम नीतीश कुमार द्वारा राजगीर में जाम की समस्या के निदान के लिए बाणगंगा से एसडीएम ऑफिस तक चार लेन एलिवेटेड पथ बनाने का निर्देश दिया गया था। आपको बता दें कि इस परियोजना में आठ दशमलव सात किलोमीटर लंबाई के एलिवेटेड पथ में रोपवे के पास उतरने और चढ़ने के लिए रैंप भी बनेगा। इसकी लागत लगभग तेरह सौ करोड़ होगी।
बड़ी खबर, सभी दिशाओं से जुड़ेगा पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन, राज्य सरकार ने हाईकोर्ट में दी यह अहम जानकारी। जी हां, पटना हाईकोर्ट के हस्तक्षेप के बाद पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन को सभी दिशाओं से जोड़ने का काम जल्द शुरू किया जाएगा। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल एवं एस कुमार के खंडपीठ ने भारत प्रसाद सिंह की लोकहित याचिका पर सुनवाई की है। सुनवाई के दौरान पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन को सभी दिशाओं से जोड़ने वाली सड़कों के निर्माण में लगने वाली लागत की रिपोर्ट पेश की गई है। पिछली सुनवाई में कोर्ट ने राज्य सरकार और रेलवे को पदाधिकारियों को हलफनामा देकर यह बताने को कहा था कि पाटलिपुत्र रेलवे स्टेशन को जोड़ने वाली सड़क का निर्माण कब तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ साथ सड़क निर्माण में लगने वाली लागत भी कोर्ट में पेश करने को कहा गया था। कोर्ट को महाधिवक्ता ने बताया कि राज्य के नगर विकास विभाग, सड़क निर्माण विभाग के प्रधान सचिव एवं रेलवे के अधिकारियों की टीम की मदद से स्टेशन को सभी दिशाओं से जोड़ने का खाका तैयार कर लिया गया है। केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे का बड़ा बयान, बक्सर में बनेगा देश का सबसे बड़ा और आधुनिक चावल गोदाम। जी हां, केंद्र सरकार के सहयोग से बक्सर में चावल भंडारण के लिए विशाल गोदाम का निर्माण कराया जाएगा। कुल 33 करोड़ रुपए की लागत से 11 एकड़ जमीन पर अत्यंत आधुनिक यह गोदाम देश का सबसे बड़ा अनाज का गोदाम होगा। केंद्र सरकार ने बक्सर लोकसभा क्षेत्र में दो सेलो गोदाम निर्माण की हरी झंडी दे दी है। पहला इटाढ़ी प्रखंड के बेरी गांव में तो दूसरा मोहनिया प्रखंड के सोहियारा में स्थापित किया जाएगा। यह जानकारी केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता तथा वन एवं जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने दी है। जातीय जनगणना को लेकर 23 अगस्त को प्रधानमंत्री से होगी मुलाकात, बिहार के 11 सदस्यों के डेलीगेशन में ये रहेंगे शामिल। जी हां, जातीय जनगणना को लेकर बिहार में सियासत तेज हो गई है। इसे लेकर नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने पीएम मोदी को पत्र लिखा था, जिसके बाद 23 अगस्त को सुबह 11 बजे बिहार के प्रतिनिधिमंडल को मिलने का समय प्रधानमंत्री ने दिया है। इस प्रतिनिधिमंडल में ग्यारह सदस्य शामिल होंगे, हर दल से एक एक लोग शामिल होंगे, जिनके नाम भी तय हो चुके हैं। संसदीय कार्य मंत्री ने शनिवार को डेलीगेशन में शामिल नेताओं के नाम की सूची जारी कर दी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में पीएम मोदी से मिलने वाले प्रतिनिधिमंडल में बीजेपी से मंत्री जनक राम, जदयू से शिक्षा मंत्री विजय चौधरी, आरजेडी से तेजस्वी यादव, कांग्रेस से अजीत शर्मा, महबूब आलम, अख्तरुल इस्लाम, जीतनराम मांझी, मुकेश सहनी, सूर्यकांत पासवान, अजय कुमार सहित ग्यारह नेता शामिल होंगे। अगली बड़ी खबर, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का बड़ा ऐलान, कोरोना संकट में नौकरी खोने वालों का पीएफ 2022 तक भरेगी सरकार। जी हाँ, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने शनिवार को बड़ा ऐलान किया है। निर्मला सीतारमन ने कहा कि कोरोना संकट के दौरान जिन लोगों ने अपनी नौकरियां खोई है उनका पीएफ 2022 तक सरकार भरेगी। इसके साथ ही वित्त मंत्री ने कहा कि कोरोना महामारी के मद्देनजर रोजगार पर संकट को देखते हुए वर्ष 2021 में मनरेगा का बजट साठ हजार करोड़ रुपए से बढ़ाकर एक लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में जातीय जनगणना पर मंजूरी मिलनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।